Brought to you by My eleven Circle. Win first prize S U V car every day. Download the app now.
नमस्कार, मैं हूं Shweta Singh, आप देख रहे हैं आज तक। भारत और Pakistan का आज मुकाबला है और ये महामुकाबला जब होता है तो आज तक की महा कवरेज भी आपके सामने होती है। आज से खास मेहमान हमारे साथ Superhit Muqabla में जुड़ रहे हैं Suresh Raina, बहुत बहुत स्वागत है आपका।
Thank you.
और चूंकि भारत और Pakistan के मुकाबलों में खासकर रैना की जो का जो प्रदर्शन रहता है वो बिल्कुल अलग ही हो जाता था, तो आज हम जरूर जानेंगे कि इंडियन टीम को आज अगर जीत के साथ आगाज करना है तो क्या करना होगा। लेकिन आपके जहन में यह चल रहा होगा कि मौसम का क्या होगा। मौसम का हाल सबसे पहले आपको बता देते हैं। Melbourne से Vikrant Gupta भी हमारे साथ जुड़ेंगे, साथ में हरभजन सिंह और सुनील गावस्कर, सबसे बातचीत होगी। लेकिन विक्रांत हमारे साथ जुड़ गए हैं Melbourne से इस समय। विक्रांत, मौसम बता दीजिए, मौसम का क्या हाल रहने वाला है? क्या बादल है वहां पर, बारिश होगी तो नहीं अभी?
Shweta, the sun is shining, बस वो गाना एक बॉब मार्ले ने लिखा था, वही चीज है। अब देखिए ना, मैं थोड़ा गोरा भी लग रहा हूँ क्योंकि हल्का हल्का जो सूरज है वो बाहर निकल गया है। बरसात नहीं होगी अब, गुड न्यूज यही है कि बरसात नहीं होगी और पूरा चालीस ओवर का मैच होगा। हालांकि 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 ये फोरकास्ट थी कि किसी वक्त दोपहर को आइसोलेटेड शावर्स हो सकते हैं। यहाँ पर शाम के साढ़े चार बजे हैं, ढाई बजे ढाई घंटे बाद मैच है और साढ़े चार बजे मतलब शाम जो थी, अब तो सूरज आ गया तो आइसोलेटेड शावर्स तो दूर दूर तक दिखे नहीं। The only thing is कि शाम सात बजे जब मैच शुरू होगा तो कह रहे हैं कि तेज हवाएं चलेंगी, विंडी कंडीशंस होगी, जो शायद खेल को इंपैक्ट कर सकती है लेकिन मैच को इंपैक्ट नहीं कर सकती, इन the sense कि मैच आपका चालीस ओवर का है, तय वक्त पर मैच होगा। और अगर हिमांशु थोड़ा दिखा दो आज, मतलब ये ऐसा लग रहा है जैसे कुंभ का मेला है और भारत और Pakistan के फैंस पता नहीं बिछड़े हुए थे जमाने से और आज इकट्ठे हुए हैं। श्वेता, बहुत सारे मैचेस मैंने <coughs> कवर किए हैं, Suresh Raina आपके साथ हैं, वो पिछले वर्ल्ड कप में खेले भी हैं India Pakistan के। मैंने एक्चुअली इस तरह का माहौल बड़ा रेयरली देखा है <coughs> जहां इंडियन पाकिस्तानी फैंस को एग्जिस्ट करते हैं। भाई इससे पहले तो हम देखते थे लड़ाई होती थी, मारकुटाई होती थी, अब एक्चुअली और Pakistan वाले विराट की तारीफ करने से नहीं थकते और इधर जो इंडियन फैंस है वो बाबर आजम की तारीफ नहीं करते।
एग्जिस्ट ही करते हैं। मैच के बाद मैच के बाद बदल जाती है तस्वीर।
<laughs> बस मैच के बाद बदलती है तस्वीर, यही चीज है, है ना?
दोनों तरफ लिखा हो भारत, दोनों तरफ लिखा हो भारत, सिक्का वही उछाला जाए।
है? ये लो वाहिद इंसान है जो कह रहे हैं शाहिद हैट्रिक करेगा।
शाहीन हैट्रिक करेगा।
चौकों की तो नहीं होगी उनकी है?
ना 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 ना।
विक्रांत सर, सबसे पहले विक्रांत सर सबसे पहले तो मैं सबसे विक्रांत साहब देखें, पहली चीज विक्रांत सर बात यह है कि चाहे India जीते चाहे Pakistan जीते, हम चाहते हैं कि cricket की जीतो और दोनों
रोहित शर्मा विराट कोहली
ये कहने की बात है, श्वेता वहां बोल रही है, ये मैच से पहले बातें होती है, मैच के बाद ये बातें नहीं होती।
और दोनों मुल्क जी और नहीं नहीं, हम मोहब्बत से
Pakistan टीम के लिए हार्दिक पांड्या, सूर्य कुमार यादव ही काफी है।
चाहे Pakistan.
पहली बॉल सिक्स जाएगी अब तो Shaheen Afridi ball, Rohit Sharma for six.
Vikrant sir, मोहब्बत की बातें करनी चाहिए हम सबको, और हम सबको मिलके जो जीतेगा हम लोगों को खुशी मनानी चाहिए।
सर जो टीम हारती है ना वो बाद में मोहब्बत की बात नहीं करती।
नहीं नहीं, हमें मोहब्बत की बात करनी चाहिए।
विक्रांत, मुझे उल्टा लगता है जब से मोहब्बत की बातें होने लगी है तब से इंडियन टीम ने वहां पर गंवाना भी मैच शुरू कर दिया था।
श्वेता, माहौल बन रहा है, हालांकि ढाई घंटे हैं मैच शुरू होने में, लेकिन एक्चुअली हुजूम
इसलिए इंडियन फैंस तो बहुत सारे ये सोच रहे हैं कि यार मैच की तरह खेल लो और वर्ल्ड कप में जो रिकॉर्ड था उसे कायम रख लो यहाँ पर।
और अभी तो टॉस भी नहीं हुआ विक्की पाजी, ऐसे ही लग रहा है कि भारी मैच स्टार्ट हो गया है। <laughs>
सब मिलके स्पोर्ट्स तक जिंदाबाद कहते हैं, क्योंकि स्पोर्ट्स तक डिजर्व करता है।
थोड़ा सा अगर हम इधर हो जाए सर, आप थोड़ा पीछे पीछे हो जाए,
सब स्पोर्ट्स तक जिंदाबाद भी बोलेंगे यार, ये बहुत अच्छा चैनल है।
नहीं, उस शोर में मुझे लगता है कि विक्रांत को विक्रांत को ठीक से बात सुनाई भी नहीं दी है, लेकिन आज एक्चुअली
थोड़ा आगे चले उधर हिमांशु, थोड़ा थोड़ा इधर उधर हो जाते साथ साथ। जी जी श्वेता प्लीज। नहीं नहीं मैं अभी अभी इतना मैंने शोर मतलब, और श्वेता MCG है ना, अस्सी हजार लोग अगर अंदर हैं, मतलब जाने भी हैं, और अस्सी हजार ऐसे हैं जो टिकट की तलाश में है, मतलब आप सवा लाख डेढ़ लाख लोगों का हुजूम इस एरिया में है, इस एरिया में इतने लोग हैं।
हाँ,
और आ, पाकिस्तानी फैंस आमतौर पर आप देखते हैं कि India Pakistan का मैच हो, तादाद पाकिस्तानी फैंस की कम होती है, बट यहां पर लंबी तादाद, बड़ी तादाद Pakistan की भी है। और शायद जो पिछले साल आपने वर्ल्ड कप का मैच जीता था उससे इनका हौसला और बड़ा है, उनसे इनका हौसला भी।
मैच के बाद खत्म हो जाएगा। मजे का व्यू आएगा।
चलो यार, आप तो बिल्कुल हार्दिक पांड्या की तरह दिखते हो।
जी
आप तो बिल्कुल हार्दिक पांड्या की तरह दिखते हैं।
अच्छा जी।
हाँ, बात भी वैसी करते हैं। गुजरात से है क्या?
नहीं नहीं, गुजरात से नहीं है, मैं हैदराबाद से हूँ।
हार्दिक पांड्या
जी हाँ।
मुझे लगा यार हार्दिक पांड्या कहाँ से आ गए, उसी तरह से समझा रहे।
दो दो पहने हुए सर हमारा घर।
ये देखो, ये देखिए, ये
ओहो, ये डबल टी शर्ट है, ये स्कैम है।
नहीं यार, जरूरत पड़ेगी टी शर्ट की। <laughs>
देख लो। नहीं, आप है इंडियन है या पाकिस्तानी है? आप है क्या है?
मिक्स है सर, मॉम India से है, डैड सॉरी मॉम Pakistan से, Pakistan से है, डैड India से है।
मॉम इनके मॉम लो,
नहीं नहीं,
अभी
बहाना तो नहीं है ना भाई?
मैं मैं Pakistan से
पिताजी तो India से हैं। <laughs>
बहाना नहीं है।
मेरी वाइफ India से है, तो हम लोग तो सब में
वाह, आप
भाई जितने Pakistan में गए सारे India से ही थे।
हाइब्रिड है, सब हाइब्रिड है। जी जी, दो बातें बोलिए यार।
मैं सबसे पहले thank you so much कहना चाहूँगा आई सी सी को, एक अच्छा इवेंट ऑर्गेनाइज किया। मेरे काफ़ी सारे अच्छे इंडियन दोस्त हैं, मैं उनकी बहुत रिस्पेक्ट करता हूँ दिल से। cricket ये बस गेम है, हम इंजॉय करने आए हैं। Cricket is all about love, peace and harmony.
वाह जी वाह, थोड़ा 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 आगे चलते हैं ना आप।
Thank you so much guys.
विनम्रता विजय का वस्त्र है,
चलो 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 चलो, क्या बोल रहे हैं आप?
विनम्रता विजय का वस्त्र है, अगर पहन के रहेंगे तो ज्यादा खूबसूरत लगेंगे मुझे लगता है।
ये डायलॉग कहां से लिख के लाए हो आप?
कहीं से डायलॉग डायलॉग कहीं, हाँ खुद ही निकला है।
खुद ही निकला है।
दोनों तरफ लिखा हो भारत, सिक्का वही उछाला जाए।
बस जीत आखिर में Pakistan की है।
चलिए कैमरे के आगे अभी आप फोन मत लाएं, क्योंकि भाई मैंने इतने सुंदर सुंदर कपड़े पहन के आया हूँ, है तो तस्वीर मेरी जो है वो है।
चलिए विक्रांत, मैं लौटती हूँ आपके पास। हमारे और संवाददाता भी, क्योंकि पूरे हिंदुस्तान में जो लोग हैं वो बहुत ज्यादा उत्साहित हैं, दिल्ली से लेकर मुंबई, अभी कोलकाता, हर जगह से जुड़ेंगे हमारे साथ हमारे जो रिपोर्टर्स हैं, उन तमाम लोगों के साथ जो अभी से तैयारी करके बैठे हैं। ये बहुत लंबी बात इस पर खिंचती रहती है। मुझे लगता है कि जब आप खेल रहे थे तो जिन एक्सपर्ट से हम बात करते थे, उससे पहले जिन एक्सपर्ट से बात करते थे, सबसे यही पूछते थे India-Pakistan मैच का प्रेशर। ये प्रेशर अच्छा होता है, ये प्रेशर खराब होता है, इस प्रेशर को फील करना चाहिए या फिर ये सोच लेना चाहिए कि नहीं बिना इसके काम चलेगा।
ये श्वेता, जैसा आपने बोला, ये बहुत बड़ा मैच होता है। जैसे सब बात करते हैं कि जस्ट ए नॉर्मल गेम, मैंने तो कभी ऐसे फील नहीं किया to be very honest, क्योंकि प्रेशर होना चाहिए, क्योंकि बटरफ्लाइज आएगी, आप फील करते हैं कि अगर आपको थोड़ा सा नर्वसनेस रहती है बॉडी में तो you give your best shot, आप अच्छे से कोशिश करते हो कि जाके परफॉर्मेंस करो अपने देश के लिए, क्योंकि as a as a being a Indian आप उस प्रेशर को हैंडल कर सकते हो।
exactly. हम्म,
आप जो India-Pakistan का मैच होता है, कोशिश यही रहती है कि काम रहो, कंपोज रहो और अपना प्रोसेस करते रहो मैच के आसपास जितनी भी चीज़ें होती है। एक्स्ट्रा बर्डन जाता है, लेकिन उसको ही माइंड ट्रेनिंग बोलते हैं। जब आप कंट्रोल करते हो चीज़ों को तो गेम में एग्जीक्यूट होता है, जो हम लोगों ने किया एज एज ए टीम। तो मुझे लगता है I think हमारी टीम के पास वो प्लेयर हैं, वो मेंटल टफनेस हमारे ड्रेसिंग रूम में है, और राहुल द्रविड़ कोच हैं, वॉल है, उनका जो वो कॉन्सेंट्रेशन से जाने जाते हैं और मेरे आइडल रहे हैं, मेरे फर्स्ट कैप्टन थे जिन्होंने मुझे टेस्ट कैप भी दी, वनडे कैप भी दी।
आपके ऑल टाइम फेवरेट।
तो हमारी टीम का जो मेंटल टफनेस जो अप्रोच है बहुत अच्छी है।
चलिए मुंबई से पारस दामा हमारे साथ है। पारस, बताइए, मुंबई कैप्टन रोहित शर्मा इस समय, इस बार उनका इम्तिहान।
बिल्कुल श्वेता, बहुत ही महत्वपूर्ण मुकाबला होता है जब भारत Pakistan आमने सामने होते हैं। मुंबई में सबसे ज़्यादा जो है वो इस मुकाबले को लेकर एक्साइटमेंट होती है। वैसे पूरे देश में होती है, मगर जिस तरीके से भारतीय cricket के टीम के कप्तान जो है वो रोहित शर्मा है, उसको लेकर यहाँ पे बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट बढ़ जाती है। मैं वहाँ पे खड़ा हूँ जहाँ पे भारत के लिए खेलने वाले बहुत सारे क्रिकेटर्स ने शुरुआत की थी। शिवाजी पार्क इलाका है, शिवाजी पार्क ग्राउंड है, यहाँ पे लोग हर रोज पहुंचते हैं, हर रोज cricket खेलते हैं। कुछ लोग हमारे साथ हैं, हम उनसे बात करेंगे क्योंकि बहुत एक्साइटमेंट है इस मुकाबले को लेके। पिछली बार जब एशिया कप हुआ, भारत को हार मिली, उसके बाद लोगों के दिल जरूर टूटे, मगर एक बार फिर मौका आया है जब लोग देखना चाहते हैं कि भारत की जीत हो और बड़े वर्ल्ड कप मुकाबले में जीत हो। कुछ फैंस हैं जो यहाँ पे लगातार खेलते हैं, भारतीय टीम को सपोर्ट करते हैं, हम उनसे बात करेंगे। कितना बड़ा मुकाबला है और आज आप कितने एक्साइटेड है, क्योंकि पिछली हार जो है अभी तक जहन से निकली नहीं है।
बिल्कुल, क्योंकि ये बहुत बड़ा मुकाबला है और हम सब ये ये चाहते हैं कि आज India काफ़ी मार्जिन से अच्छी तरह से जीते। और इसके बाद दोनों टीम कंपैरिजन में बहुत ही अच्छी है, लेकिन भारत एक लाजवाब, और उसमें हमारे एक स्टार प्लेयर खेल रहे हैं जो लगातार अच्छा परफॉर्मेंस कर रहे हैं, जो सूर्य कुमार यादव है।
बस वो खेल लेंगे तो बहुत अच्छा हो जाएगा उसमें।
हम जिस जगह खड़े हैं वहां से बहुत सारे भारतीय cricket टीम के प्लेयर्स ने अपना करियर शुरू किया था, यहीं इसी टर्फ पे खेलते जो है वो आगे बढ़े हैं। भारतीय टीम की जर्सी जो है वो पहन के आए हैं आप। कौन से प्लेयर्स जो हैं सबसे ज्यादा आपको लगते हैं कि Pakistan को दबाव में रखेंगे? रोहित शर्मा है, के एल राहुल है, सूर्य कुमार यादव है, कौन सा आपको क्या लगता है कैसा मैच होने वाला है?
मैच एक तरफा होगा, भारत आज एक तरफा जीतेगा मुझे लग रहा है, क्योंकि बदला लेने के आग से भारत आज मैदान में उतरने वाला है और विराट कोहली बहुत बड़ा इम्पैक्ट रहने वाला है। ओके, क्योंकि विराट कोहली अब तक ऑस्ट्रेलिया में सबसे ज़्यादा रन हमारे विराट कोहली ने किए हैं, तो वही आज का बहुत बड़ा इम्पैक्ट रहने वाला है और Pakistan टीम भी उससे ही डरती होगी।
आप बताइए, पिछली बार जब हम एशिया कप में Pakistan से भिड़े थे तो उस समय एक चीज जो है वो सामने आई थी कि हम किस तरीके से Pakistan की बॉलिंग के सामने लड़खड़ा गए थे। इस बार भी जो है वैसे ही तेज तर्रार बॉलर Pakistan के पास है। एक तरफ जो है ये लग रहा था कि मैच में थोड़ा बारिश का साया होगा, बट अभी जैसे हमारे संवाददाता विक्रांत हैं उन्होंने कहा कि नहीं, सूरज खिला हुआ है, मगर बॉल जो है वो बड़ी सीम करेगी। आपको क्या लगता है कौन कौन से प्लेयर जो है वो भारत पे दबाव डाल सकते हैं आज?
नहीं, उनकी गेंदबाजी अगर तेज तर्रार रहेगी तो फिर भी कुछ फर्क नहीं पड़ता। हमारे भी गेंदबाज अच्छे हैं, हमारे बल्लेबाज भी अच्छे हैं। जो ओपनिंग प्लेयर है अगर अच्छा खेल लेंगे तो हमारी अच्छी जोड़ी अगर चल जाएगी तो हमारा अच्छा स्कोर होगा और अच्छा मुकाबला होगा और बहुत मजा आएगा देखने के लिए मैच।
कितना एक्साइटमेंट रहता है, आपसे जानना चाहता हूँ, यही खेल।
ठीक है पारस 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 आते हैं आपके पास। अभी जरा मैच को लेकर जितने भी अपडेट्स हमारे सामने आ रहे हैं उसमें अच्छी खबर विक्रांत की तरफ विक्रांत की तरफ से ही मिल गई थी कि बादल थे, लेकिन उस हिसाब से अभी आपको चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। आ, ये सुबह का ड्रिजल और अगर बादल रह रहकर आते हैं जिस तरह के ऑस्ट्रेलिया में और खासकर Melbourne का मौसम रहता है, ये ट्वेंटी ट्वेंटी मैच को कितना अफेक्ट कर सकता है?
नहीं, क्लाउडी सिचुएशन होगा तो मुझे लगता है थोड़ा फास्ट बॉलर को मदद मिलेगी डेफिनेटली। और जब क्राउड आता है बहुत सारा तो क्योंकि वो जो ग्राउंड है काफ़ी बड़ा है, वो आप अस्सी नब्बे हज़ार से भी ज़्यादा दर्शक आते हैं मैच देखने के लिए। बट वो विकेट काफ़ी बैटिंग फ्रेंडली विकेट है वो। जितना भी आपने मैचेस देखे हैं रिसेंटली, हम जो वर्ल्ड कप का मैच खेले साउथ अफ्रीका से, I think हमने तीन सौ तीस या तीन सौ चालीस रन बनाए थे उस टाइम पे। तो मुझे लगता है डेफिनेटली इंपैक्ट होगा और उनके पास अच्छे फास्ट बॉलर हैं डेफिनेटली Pakistan के पास। बट हमारे पास जो भुवी है अच्छा स्विंग कराते हैं, जो अर्दी अर्शदीप सिंह है उसके दोनों हाथों में स्विंग है वो। तो मुझे लगता है अगर बाबर आजम और रिजवान आउट होंगे तो Pakistan के लिए बहुत मुश्किल होने वाला है, क्योंकि उनकी बैटिंग ऑर्डर उसके बाद कुछ है नहीं उनके पास।
उसके बाद नहीं है, जब तक एक उनको सॉलिड नींव नहीं मिलती है उसके आगे फिर Pakistan की तरफ से आप उम्मीद नहीं कर सकते हैं। तो इस बार एक तो प्लेइंग इलेवन पर भी हम बात करेंगे अभी कि प्लेइंग इलेवन किस तरह की हो सकती है, ज्यादा नहीं है, कम से कम दो स्लॉट्स को लेकर आपके मन में पसुपेश हो सकता है। अव्वल तो कि आप स्पिनर किसे खिलाएंगे, क्या आप अक्षर को खिलाएंगे या फिर अपने रेगुलर दो जो चॉइस है आपका?
नहीं, चहल है, फिर अक्षर पटेल भी है। मुझे लगता है कि रिस्ट स्पिनर है वो चहल, तो कहीं ना कहीं उसका ज़्यादा एडवांटेज होगा।
हाँ,
और Melbourne का जो साइड ग्राउंड है काफ़ी बड़ा है वो, और अक्षर पटेल काफ़ी वैरायटी लेके आते हैं, अच्छा वो पावर प्ले में भी डाल सकते हैं और बैटिंग अच्छा करते हैं। तो I think वो रोहित को डिसाइड करना हो किस तरीके से, क्योंकि चहल का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है। जितने भी आप स्पिनर देखेंगे इस वर्ल्ड कप में वो काफ़ी रिस्क अच्छा करेगा। जैम्पा ने भी अच्छा बॉलिंग करी, आप देखा आपने देखा होगा मैच। तो मुझे लगता है स्पिनर जितने रिस्क स्पिनर है इस वर्ल्ड कप में बहुत अच्छा करने वाले।
अश्विन की जगह बनेगी।
नहीं, मुझे लगता है कि अर्शदीप, मोहम्मद शमी, भुवनेश्वर कुमार, चहल, फिर हार्दिक पांड्या, पांच बॉलर आपके पास हैं। फिर अगर खिला सकते हैं तो ऐश को ट्राई कर सकते हैं, बट फिर आपको एक बैटिंग ऑर्डर देखना पड़ेगा कैसे आप यूज़ करेंगे उसको।
और ये वो संभावित ग्यारह हम आपको दिखा रहे हैं जो हो सकता है कि आज के मैच में खेलें। और अगर ये ये संभावित ग्यारह हम दिखा रहे हैं या पूरे पंद्रह दिखा रहे हैं खिलाड़ी इस समय, ये भारतीय टीम में जो पंद्रह जिनमें से चुनकर आने हैं कि कौन खेलेगा, कौन से वो ग्यारह होंगे जो Pakistan के खिलाफ हमें मैच जिता सकते हैं, तो चेहरे ये हैं जिसमें एक सूर्य कुमार यादव जो बीचों बीच इस समय आप देख रहे हैं, वो सबसे ज्यादा एक तरह से किसने सोचा था कि तीस साल की एज में के बाद डेब्यू करने को जिसे मौका मिलेगा वो आज मेनस्टे रहेगा इंडियन बैटिंग का। ये श्रीनगर चलते हैं, India-Pakistan मैच है तो श्रीनगर चलते हैं जहां पर अशरफ वानी है, अशरफ वानी के साथ बी एस एफ के जवान है। वहां माहौल ही बदल जाता है अशरफ जब भी मैच होता है, कितनी भी दूर की पोस्ट रहे सब देखते हैं कि भाई India-Pakistan मैच हो रहा है तो क्या चल रहा है, उसमें लेटेस्ट अपडेट क्या है।
श्वेता, बिल्कुल आपने सही कहा और आप देख सकते हैं कि हम बी एस एफ के जवानों के बीच में हैं जो यहाँ श्रीनगर के बी एस एफ हेडक्वार्टर में जो है ट्रेनिंग भी लेते हैं, क्योंकि ये सबसे बड़ा बी एस एफ सेंटर है न सिर्फ देश का बल्कि जम्मू कश्मीर के। आप देख सकते हैं कि जोश कितना है इन जवानों में, न सिर्फ सीमा प्रहरी बल्कि सीमा प्रहरियां जो हैं वो भी इस इसमें शामिल हैं जो टीम India को चीयर करने के लिए यहां पर आई हैं। हम यहां पर कई जवानों से बात करेंगे कि उन्हीं से जानेंगे कि आज के मैच को लेकर क्यों महत्वपूर्णता है। श्वेता, ये भी एक हकीकत है कि बी एस एफ के जवान वो जवान हैं जो साल के बारह महीने चौबीसों घंटे दिन रात हमारी सीमाओं की रक्षा के लिए पाक Pakistan के साथ आंख से आंख मिलाकर रहते हैं और हमारी सुरक्षा निश्चित करते हैं। जाहिर है कि अगर cricket टीम का मुकाबला अपनी तरह होता है तो बी एस एफ का भी एक बहुत बड़ा मुकाबला जो है वो होता है। तो हम यहाँ पर जवानों से बात करेंगे कि उनका जोश कितना है और क्या आज के मैच को लेकर। आप अपना नाम बताइए।
Sir constable Vinod Kumar.
Vinod ji, आप मुझे ये बताइए, क्योंकि आपको तो चौबीसों घंटे Pakistan के आमने सामने रहना होता है, आज जो cricket का मुकाबला हो रहा है उसको लेकर कब से आपका इंतजार है? एक अच्छी खबर ये भी है कि मैच होने वाला है, बारिश का कोई साया अब नहीं है, तो क्या उम्मीद है आपको, कौन खिलाड़ी अच्छा करेगा और कितना इंपॉर्टेंट होता है, महत्वपूर्ण होता है सीमा सुरक्षा बल के जवानों के लिए भारत की जीत?
सर हमारे को तो काफ़ी दिन से इसका जो इंतज़ार है कि मैच Pakistan और India का होगा, लेकिन जब से बोला गया है कि India और Pakistan का मैच है तो काफ़ी दिन से हम इसका इंतज़ार कर रहे हैं। तो हमारे लिए यही है कि जैसे हम यहाँ बॉर्डर पे लड़ रहे हैं देश के लिए, वैसे ही वो हमारे जो खिलाड़ी हैं वो बॉर्डर हमारे India के लिए लड़ते हैं, वो जिन जान पे लड़ते हैं और अपनी पूरी जिंद और जान लगाते हैं।
मैदान मैदान पे लड़े। आपको किससे उम्मीद है, किस खिलाड़ी से आपको उम्मीद है कि भारत की जीत में जो है महत्वपूर्ण जो है योगदान देगा आज?
इस गेम में सबसे बड़ी भूमिका अगर भारतीय टीम के लिए है तो विराट कोहली की रहेगी। विराट कोहली एक अच्छे खिलाड़ी हैं और टीम के लिए हमेशा अच्छा अपना खेल भावना दिखाते आए हैं और खेल के लिए पूरी खेल को खेल के भारत को जीत की जीत में अपनी महती भूमिका निभाते हैं।
आपको क्या लगता है जो cricket मैच है, आप की क्यों ये भावनाएं होती है कि ये बिल्कुल भारत ही जीतना?
हाँ, हमारा India ही जीतेगी। भारत
किस क्या आपको लगती है ताकत India की cricket टीम में?
India के cricket में ऐसा ताकत है कि हाँ, एक से एक खिलाड़ी हमारा अच्छा खेलते हैं।
श्वेता, दरअसल अगर हम करें यहाँ पर सभी सुरक्षा बलों में बी एस एफ के साथ साथ जो है काफी व्यवस्था होती है इस तरह के मुकाबले देखने की, क्योंकि देश की जनता के साथ साथ दुनिया की जनता के साथ साथ ये भी चाहते हैं कि ये हर एक पल जो मैच का है वो देखें। यहाँ पर विशेष इंतजाम किए गए हैं, सेंटर्स अलग अलग जो सीमाओं पर भी चौकियां हैं, वहां पर भी जो ऑफ ड्यूटी बी एस एफ के जवान हैं उनके लिए जो है उनके लिए ये मैच देखने की सुविधा रखी गई है, ताकि ये भरपूर जोश जो है कहीं ना कहीं मानसिक एक एक दबाव होता है वो भी दूर होता है, और अगर भारत की जीत होती है जो ये लोग तय मानते हैं और देश की जनता भी मानती है तो काफी हौसला इनका बुलंद हो जाता है। आप आप मुझे अप, अपना नाम बताइए।
वाकई।
मेरा नाम प्रेमलता कुमारी है, मैं बिहार नालंदा डिस्ट्रिक्ट से आई हूँ।
तो आज के मैच को लेकर क्या आपकी उम्मीद है, क्या आपको लग रहा है कि कौन टीम जीतेगा, किस खिलाड़ी से उम्मीद है, क्यों ये इंपॉर्टेंट होता है बी एस एफ के जवानों के लिए? आप तो सीमा प्रहरी है कि भारत ही जीते।
जी, हम हमें उम्मीद है कि हमारा टीम भारत ही जीतेगा, क्यों क्योंकि अगर भारत जीतता है तो हमें हौसला मिलती है कि हम भी अपने देश के लिए कुछ करें।
बिल्कुल, दरअसल जहां एक तरफ सीमा पर ये जवान और ये महिलाएं देश की रक्षा के लिए कहीं ना कहीं अपने सब आपको निछावर करती हैं, तो यही अपेक्षा, यही उम्मीद उन्हें उन खिलाड़ियों से भी है जो हमारे देश।
और आज तो देखिए सैटेलाइट का जमाना है तो दूर दूर तक देख लेते हैं, वरना उन पोस्ट पर कई दफा तब पता चलता था कि कौन जीत रहा है जब किस तरफ से गोलाबारी शुरू हो जाती थी। पर आज Pakistan को अपनी हद में भी रहना होता है, सीज फायर जो है वो पूरी तरीके से लागू है भारत Pakistan दोनों तरफ से, तो अब जानकारी का ये जरिया हो नहीं सकता। लेकिन मदन जी हमारे साथ आ गए, स्वागत है मदन जी आपका।
Thank you, thank you.
मुझे याद आता है Suresh Raina हर Pakistan मैच से पहले कोई ऐसी फिल्म देखते थे जो पंप कर देती थी आपको, आर्मी वाली कोई।
बिल्कुल, मैं और जैसे अभी बी एस एफ से बात कराई आपके कॉरेस्पॉन्डेंट ने, पता था उनके लिए जीते हम एक्चुअली, जो हमारी बी एस एफ हो, आर्मी हो, जो हमें लुक आफ्टर करती है, तो हम वही गेम के बारे में बात करते हैं कि जब जीतना है तो इनसे नहीं हारना है मैच, क्योंकि जिसके घर में कुछ ऐसी चीज़ें हो जाती है तो हम उनके देश के लिए खेलते हैं, क्योंकि हमें वो प्रोटेक्ट करते हैं चौबीस घंटे।
हाँ, क्या बात है,
वो अगर इस जीत से उनको खुशी मिलती है, इस जीत से उनका जज्बा बढ़ता है, तो हर वो सालों के सारों के सारे मैच इतने इंपॉर्टेंट हैं, हम सारे मैच जीतना चाहते हो।
और मैं बॉर्डर देखता था मूवी और सनी देओल के डायलॉग बहुत सुनता था मैं, तो जोश आता था, लेकिन जोश के साथ होश नहीं खोता था मैं, तो बड़ा मैटर करता है वो। <laughs>
नहीं, मैटर करता है। वही मदन जी, हम ये बात कर रहे थे कि स्ट्रेस नहीं लेना, नहीं लेना, नहीं लेना, लेकिन आखिरकार आपको मालूम है कि हर मैच का अगर नतीजा इंपॉर्टेंट होता है और हर टीम जिससे आप खेल रहे हो उससे आपको जीतना ही है, तो फिर आप इस बात से कैसे इनकार कर सकते हैं कि राइवलरी नहीं है?
बिल्कुल। नहीं, राइवलरी तो है इसमें कोई नहीं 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 ये राइवलरी तो रहती रहती है।
फ्रेंडली मैचेस तो है नहीं है।
और जो स्ट्रेस की बात है, जो जो प्रेशर की बात है, देखिए ये तो थोड़ा बहुत मैच के जब मैच खेलते हो आप किसी के साथ, Pakistan खेलिए या इंग्लैंड के साथ, किसी के साथ भी अगर आप खेलते हैं तो थोड़ा बहुत प्रेशर, बट प्लेयरों को प्रेशर हैंडल करना आता है क्योंकि क्योंकि वो काफ़ी गुजर चुके हैं और ऐसे ऐसे दौर से जहाँ पे क्रिटिकल पोजीशन, जहाँ मैचेस होते हैं, जहाँ से खेलते हैं और मैच को निकालते हैं, तो वो सब चीज़ें जो बड़ी काउंट करती हैं।
हम्म हम्म
जब आप आप एक ऐसी जगह से निकलते हैं जहाँ पे आपने मैच जिताया हो तो आपको पता रहता है कि हाँ मैंने मैच जिताया हुआ है, तो उसकी उससे जो आपकी मेंटल टफनेस है वो भी आती है। बाकी आपने जवानों की बात की, इन्होंने बॉर्डर की बात की, ये तो रियल हीरो तो ये हैं, हम हम थोड़ी हैं क्रिकेटर थोड़ी हैं हम।
हाँ, सही बात। नहीं नहीं, और ये बड़ी बात है जो आपने कही कि उनके लिए लगता है कि इनके लिए हमें हारना नहीं है ये मैच।
<laughs> हाँ।
फिर वही Superhit Muqabla, फिर वही टीमें, India vs Pakistan, कांटे की टक्कर। भारत को न सिर्फ पिछले साल की हार का बदला लेना है, बल्कि इस साल वर्ल्ड कप की दावेदारी मजबूत भी करनी है। इस मैच से जुड़ी हर खबर EXCLUSIVE सीधे ऑस्ट्रेलिया से मेरे साथ। फटाफट से यूट्यूब पर स्पोर्ट्स तक को सब्सक्राइब कीजिए।